Hi everyone, this is Aman Tilak from AIIMS Delhi. दोस्तों, आप सब लोग ये चीज पूछ रहे हो कि नीट क्या इस साल पोस्टपोन होगा पिछले साल और पिछले साल के पिछले साल की तरह, और ये ट्विटर पे ट्रेंड और अभी आप यूट्यूब पे स्क्रॉल करो तो सारे नीट पोस्टपोन से रिलेटेड वीडियोस की सितंबर में होगा, अगस्त में होगा, जुलाई 17 को नहीं होगा, उससे रिलेटेड आपको बहुत सब मिल जाएगा, है ना। देखो, यहाँ पर मैं आपको अगले 30 सेकंड में ये चीज क्लियर कर दूँ कि पिछले साल भी बहुत सारे ट्विटर्स के कैंपेन हुए थे, हो सकता है इस साल भी बहुत हो, लेकिन उससे कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर नीट पोस्टपोन होना होगा तो होगा, आपके ट्विटर के कैंपेन करने से या फिर बोलने से, बार-बार गवर्नमेंट के आगे, एनटीए के आगे बार-बार हाथ जोड़ने से अभी कोई भी फायदा नहीं है। और इस लास्ट मंथ में रेदर देन आप यहां पर टाइम अपना लगाओ, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने स्टडीज को टाइम दे लो, क्योंकि वो करोगे तो आप एक बेनिफिट में रहोगे, क्योंकि नीट पोस्टपोन होगा तो सबके लिए होगा। लेकिन अगर आप ये सब चीजों में नीट पोस्टपोन के हैशटैग में अगर अपना टाइम वेस्ट करोगे तो केवल आपका और जो लोग ये कर रहे हैं उन्हीं का टाइम वेस्ट होगा। जो पढ़ने वाला बच्चा है वो आराम से बैठ के पढ़ रहा है, फाइन। तो मैं सिंपल आपको यहां पर एक चीज बता दूं, आपके पास गिन के एक महीना बचा हुआ है नीट 2022 को ठान लो, 30 दिन है आपके पास। 17 जुलाई 2022 को नीट का पेपर है और उसके लिए अब अपनी कमर सीधी कर लो। लास्ट वन मंथ का आप जो है रिवीजन करना स्टार्ट कर दो। मैक्सिमम इंपॉर्टेंस बायोलॉजी को वापस से रिवाइज करने में दो, क्योंकि वो सबसे ज्यादा हाई यील्डिंग है। सिलेबस उतना ही जितना फिजिक्स या केमिस्ट्री में, बल्कि कम ही है बायोलॉजी में, और मार्क्स आप दुगुना स्कोर कर सकते हो। और तीसरी चीज आपको समझनी है कि टाइम हर एक क्वेश्चन में आधा लगने वाला है, तो फोकस के साथ बायोलॉजी, सेकंड आपका important focus inorganic chemistry, third organic chemistry, और इसके बाद आपका मॉडर्न फिजिक्स, और इसके बाद फिजिक्स और फिजिकल केमिस्ट्री। फिर से रिपीट कर दो, प्रायोरिटी पर आपको अगर रिवाइज करना है, कोई भी आपके पास एक लिमिटेड टाइम फ्रेम है और आपको दो चीजें रिवाइज करनी है, तो इस प्रायोरिटी में आप रिवाइज कर रहे होगे। पहला आप चूज कर रहे होगे इस प्रायोरिटी में, मतलब एक घंटा मेरे पास, मेरे पास एक ऑप्शन है कि मैं बायो का ये वाला चैप्टर करूं, फिजिक्स का ये वाला चैप्टर करूं, तो मैं आपको प्रायोरिटी लिस्ट दे दे रहा हूं। पहला बायोलॉजी, दूसरा आप आ जाओ केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, उसके बाद ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, उसके बाद आपका मॉडर्न फिजिक्स, फिर आपका फिजिकल केमिस्ट्री 5 नंबर पे और 6 नंबर पे फिजिक्स, बाकी सारा एक्सेप्ट मॉडर्न फिजिक्स, राइट। ये चीज आप कर रहे होगे। अब रिवीजन का सबसे अच्छा जो तरीका है वो ये है कि आप अपने आंख बंद करो, पहले ये सोचो, ये एक्टिव रिवीजन कहते हैं इसको, एक्टिव टेक्निक कहते हैं, जहां पर आप आंख बंद करके पहले ये सोचते हो हर एक टॉपिक में आपने क्या-क्या पढ़ा है, क्या रिकलेक्टेड, उसका स्पीड में जो अंडरलाइन पॉइंट्स हो उसको आप देखते हो।
केवल आपको थ्योरी रिवाइज नहीं करनी है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है टाइम्ड मैनर में। यहाँ पर मैं आप सबके लिए एक बहुत बड़ा गिफ्ट लाया हूँ और आपको यहाँ पर बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। पिछले साल के बच्चे जिन्होंने किया था वो मेरे को आज तक थैंक्स बोलते हैं, क्योंकि मैंने उनके लिए ये चीज की थी, और आप भी मुझे थैंक्स बोलोगे अगर आप ये चीज करोगे। पिछले साल नीट 2021 में बहुत बच्चों को नीट में टाइम की कमी पड़ी थी, क्योंकि उनको सेक्शन बी टाइप के जो क्वेश्चंस थे उनकी प्रैक्टिस करने का ढंग नहीं पता था। उसको टाइम्ड मैनर में कौन सा क्वेश्चन करना है, उससे इंपॉर्टेंट कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है जिससे वो टाइम आप बचा सको, वो चीज नहीं करनी आती थी। थ्योरी पता थी, उनको पूरा सिलेबस पड़ा हुआ था, लेकिन उनसे पेपर नहीं सॉल्व हो पाया। इवन आफ्टर की सिंपल पेपर आया था, फिजिक्स में इतना थ्योरेटिकल एनसीईआरटी से क्वेश्चंस आए थे। सिंपल उसका सोल्यूशन है कि आप जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस करो टाइम्ड मैनर में। कहां से कर सकते हो, बहुत सारे सोर्सेज हैं। मैं आपको अपनी तरफ से एक बेस्ट जो है वो ओपिनियन देने वाला हूं। यहां पर सेक्शन बी के प्रैक्टिस के लिए पहले हम लोग बात कर लेंगे, है ना। सेक्शन बी मतलब 15 क्वेश्चंस, उसमें से आपके 10 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होते हैं, है ना। उसके टाइम्ड मैनर में हर एक टेस्ट जो है ये 15-15 क्वेश्चंस के हर एक चैप्टर से 2 टेस्ट आप सबके लिए फ्री, ठीक है। ये आपको मेरी तरफ से, हम लोग की तरफ से आपको मिल जाएंगे, और इसको आप टाइम बाउंडेड मैनर में एज अ टेस्ट फॉर्मेट आप अपने फोन पे भी, अपने लैपटॉप पर भी अपीयर कर सकते हो, और जब चाहो जितनी बार चाहो अपीयर कर सकते हो। ये आपको सारे चैप्टर्स के लिए एटलीस्ट आप एक सेट कर जाना, कुछ बहुत ज्यादा नहीं मांग रहा हूं मैं आपसे। 15 क्वेश्चंस जिसमें से आपको 10 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है, उस सेलेक्ट करके, और ऐसे आपके ऑलमोस्ट 100 चैप्टर्स हैं, मतलब 1000 क्वेश्चंस करने को बोल रहा हूं, इससे ज्यादा नहीं, टाइम्ड मैनर में करने को कह रहा हूं। आपका सेक्शन बी जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा। सेट नंबर 2 भी हर, हर 15 क्वेश्चंस के दो सेट, दो टेस्ट बने हुए हैं हर एक चैप्टर के। उसके बाद आपके पास और टाइम है तो 1000 और क्वेश्चंस कर लो यहां से। दूसरा आपके लिए मैंने एक और बहुत अच्छी चीज लेके आया हूं, एनसीईआरटी से एक्सट्रैक्ट करके उसकी लाइन से बना के विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस। देखो सेक्शन बी वाले के भी आपको सब में डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन नीडलेस टू से सब मिल, मिल रहे होंगे। यहां पर एनसीईआरटी के रैंडमली यहां पर हर एक आप चैप्टर उठाओगे, आपने कोई चैप्टर रिवाइज किया, ठीक है, थ्योरी उसकी रिवाइज की, आप तुरंत जो है उसका ये टेस्ट लगा लो। इसमें आपको सारे टॉपिक से कुछ ना कुछ उठाकर, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी होंगे, एनसीईआरटी की लाइन से बनते हुए क्वेश्चन और ट्रिकी क्वेश्चंस और अच्छे क्वेश्चंस और जो पॉसिबल है नीट में आ, आ, आने से जो आ सकते हैं वो सारे आपको मिल जाएंगे। ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हर एक चैप्टर से 50 से 60 सवाल, कुछ में आपको 70-80 भी मिल जाएंगे, है ना, लेकिन 50 से 60 सवाल टोटल आप मान के चलो 6000 क्वेश्चंस जो हैं वो आप यहां पर, अ, जो है टाइम्ड मैनर में हम, हम लोग ने डाला हुआ है। बायोलॉजी में हर क्वेश्चन के लिए 45 सेकंड्स, केमिस्ट्री में हर क्वेश्चन के लिए 1 मिनट और फिजिक्स के लिए 1 मिनट 30 सेकंड्स के हिसाब से आपका टेस्ट की टाइमिंग बनी है। मतलब मान के चलो अगर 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 मैं बात बोलूं केमिस्ट्री में अगर 50 क्वेश्चन है उस टेस्ट में तो उसमें 50 जो है मिनट दिए और जो क्वेश्चंस हैं वो सारे टॉपिक्स उस चैप्टर में से सब टॉपिक से लिए गए हैं, तो आपको उसमें कोई चिंता करने वाली बात नहीं है। और वैसे ही देखो यहाँ पर आपको एकदम लास्ट मंथ के लिए आपकी एकदम स्पेसिफिक प्रिपरेशन हो जाएगी कि देखो टॉपिक का अगर मैं डिवीजन नाम दे दूं ना उसका कि ये टॉपिक है इस वाले टॉपिक से, तो आपको आइडिया लग जाएगा, आप वो प्रिडिक्ट कर लेते हो कि नहीं इसी फॉर्मूला पे क्वेश्चन होने वाला है, है ना। जब आपको उस चैप्टर से पूरा मैं ऐसे दूंगा, हम लोग इस चीज को करेंगे, तो आप जो हो एकदम जो नीट के मॉक पैटर्न पर आप यार वो प्रैक्टिस कर पाओगे, क्योंकि केमिस्ट्री में ये बता के कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा कि इस टॉपिक का क्वेश्चन है, इस चैप्टर का क्वेश्चन है, right. So that is why ये आपको उस चैप्टर के, जो भी चैप्टर का आप ये टेस्ट लगा रहे हो 50 से 60 क्वेश्चन का, उसमें आपको सारे टॉपिक्स उसमें मिल जाएंगे कवर्ड, ठीक है। ये दो चीजें सेक्शन बी की प्रैक्टिस टाइम मैनर में, सेक्शन बी के दो सेट्स हर एक चैप्टर के, मतलब 2000 क्वेश्चंस, और ये 6000 क्वेश्चंस जिसमें कि हर एक चैप्टर से रैंडमली पिक किए, एनसीईआरटी से स्पेसिफिकली एक्सट्रैक्ट करके क्वेश्चंस आए, एनसीईआरटी की लाइन से लगाकर विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आप सब के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग अवेलेबल करा रहे हैं। कैसे आपको इसको अवेल करना है, सिंपल नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। आपने अगर उड़ान ऐप डाउनलोड किए बहुत अच्छी बात, नहीं किए तो आप डाउनलोड कर लो, वहां पर Challenger Batch में चले जाओ, ठीक है। उसमें 999 पे करने को देख रहा होगा, आपको पे नहीं करना है, डायरेक्टली आप वहां पर फ्री Content में जाएंगे, है ना, Content में जाइए, उसमें आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा सेक्शन बी टाइप क्वेश्चन, और आपको दूसरी चीज मिल जाएगी कि ये आपके टाइम्ड मैनर में एनसीईआरटी एक्सट्रैक्टेड क्वेश्चन है ना, वो चीज आप लगा डालो। देखो सेक्शन बी का तो हर एक चैप्टर का आपको लगाना है एटलीस्ट एक सेट, और ये जो मैं एनसीईआरटी से एक्सट्रैक्टेड क्वेश्चन कह रहा हूं, सारे जितना ज्यादा से ज्यादा आप क्वेश्चंस लगा सकते हो लगा लो। हर चैप्टर को रिवाइज करने के बाद आपको मैक्सिमम अगर 50 से 60 सवाल करने हैं ना यार, मैक्सिमम 40 मिनट लगेगा, 50 मिनट लगेगा। अगर आप 2 घंटे में कोई चैप्टर रिवाइज कर रहे हो, एक घंटा और दे लो, सवाल की प्रैक्टिस कर लो, आपका चैप्टर सॉलिड हो जाएगा, आप एक्चुअली में वो अप्लाई कर पाओगे, है ना, जो आपने नॉलेज ली उसको आप अप्लाई कर पाओगे। तो यहां पर सिंपल सी चीज है, at the end of the video I would say पढ़ते रहो, नीट आप फोड़ के आओगे 17 जुलाई को ही अपने दिमाग में बैठा लो नीट होने वाला है, और क्वेश्चन प्रैक्टिस साथ में करो, रिवीजन करना है, और आपको प्रायोरिटी के अकॉर्डिंगली रिवीजन करना है। सबसे ज्यादा प्रायोरिटी आपको बायोलॉजी, फिर आपको केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में आपका इनऑर्गेनिक, फिर ऑर्गेनिक, फिर आप इसके बाद आ जाता है आपका मॉडर्न फिजिक्स, इसके बाद फिजिकल केमिस्ट्री और लास्ट में physics, rest of the physics. अगर आपके पास एक, एक, एक स्पेसिफिक टाइम है और आपको चूज करना है तो ऐसे आप चूज करो कि ये वाला चीज रिवाइज करोगे, क्योंकि जितना ज्यादा हाई यील्ड चीज चूज करोगे उससे ज्यादा आपके मार्क्स बूस्ट होंगे, समय उतना ही लगेगा पढ़ने में चीजों को।
Wish you all the very best. अच्छे से पढ़ते रहो। I was with you, will be with you throughout your journey. And अगर आपको ये क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके जो मैंने डिस्क्रिप्शन में आप करते हो, है ना, Challenger Batch से, ये पूरा आपके लिए ओपन कर रखा है पूरे एक महीने तक जब तक ये NEET 2022 हो रहा है। अगर अच्छा लगता है तो ऐप को आप 5 स्टार रेट करो, या फिर जो भी आपको लिखता है उसमें आप रिव्यू लिखो। अगर आपको क्वेश्चंस इंटरेस्ट अच्छे लगते हैं, बाकी लोग भी देखेंगे और वो, वो लोग भी they'll, they'll also, uh, come to know कि भाई if this is a good source और not. Fine, wish you all the very best, bye bye, take care, all the best.